गाटी खोड़ दा गाटी चल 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 दे शाली मही दे दे गौत दे ये देखिए कैसे गुरुग्राम की सड़कों पर गौत असकर मौत का खेल खेलने में लगी हैं इस वाहन में गौत तसकर उसी गौवंश को लाद कर ले जा रहे हैं जिसकी हमारे देश में पूजा होती है मगर इन्हें इस आस्था और शद्धा से कोई मतलब नहीं इन्हें तो गाय चोरी करने और उसकी तसकरी करने में भारी मुनाफ़ा जो कमाना है पूरा मामला साइबर सिटी गुरुग्राम का है जहां गौरक्षकों को लगातार शिकायते मिल रहे थी केक पिकप रोजाना गाय चोरी कर गायब हो जाती है जिसके बाद ऐसे ही पिकप जब गौरक्षकों के सामने दिखाए दी तो क्या हुआ खुद देख लेजी जना मुआ है ऑरण जना जाटे रखिए कर बखाए तो बाहीद किर निकलादार मुर्स करत अरतरर dowब एंद जिसना खावाए gauge क्ě खिए है बार करते हैं को पहुकर ज आचने कि ठुदुआयो कि अचने कि रहर कि ग्यार चल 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 के ला मगड़ को चल चल कि लोग decided तो देखा आपने इस पिक अप में कई गौवंश लेकर भाग रहे तसकरों के पीछी जब गौरक्षकों की गाड़ी पड़ी तो अपनी जान बचाने के लिए आरोपी पिक अप को पागलों की तरफ बेलगाम भगाते रहे इस दोरान आरोपियों ने गौरक्षकों की गाड़ी पर पत्राद किया और बीच बीच में पिक अप से गौवंश भी बाहर फेकते रहे मगर आकिर में जब सामने रोड़ बंद मिला तो गाड़ी छोड़ कर फरार हो गए पैकने किस लिए चोड़ी की थी? भागने के लिए तसकरों ने पुराने गुरुग्राइम की छोटी छोटी गलियों में गाड़ी फसा दी सक्टर 9 में अंडर कंस्ट्रक्शन रोड़ पर फसने के कारण तसकर अपनी गाड़ी को मौके पधी छोड़ कर फरार हो गए गौर अक्षकों ने गाड़ी पकड़ने के बाद पुलिस को सूचना दे दी जिसके बाद पुलिस ने आरोपे तसकर और उनके वाहन को बरामत कर लिया तरह ने काफि पत्थराओ करा है कम से कम 100 तो पत्थर मारे हैं हमारी गाड़ी ओपर और हमारी गाड़ी के आगे गया गावन सो को फैक दिया जिससे गाड़ी पलट भी इसकी थी फिर भी हमने इनका पिछा ना छोड़ते हुए इनको सेक्टर नो में कोलीज के सामने पकड़ा और एक तसकर मौके पर पकड़ा गया जिसमें चियार पांच तसकर मौके से भाग गए इन तसकरों ने गुड़गाओं की गलियों में ऐसा आतंक मचाया की लोग सेहम गई कई किलोमिटर तक इन तसकरों ने लोगों की गाड़ियों को नुकसान पहुचाया आरुपियों की गाड़ी से तीन जिंदा गाय बरामद हुई बतादे पहले भी कई बार इसी तरह गौरक्षकों ने तसकरों का पीछा कर गौवश बचाया है ऐसे में जरूरी है कि पोलिस ऐसे लोगों पर सकती से कारवाई करें ताकि और लोग इस काम में ना पड़े पज़ाब केस्टी टीवी के लिए पवन कुमार से टी की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद